भाग, उसका अंतिम भाग लेके आया हूँ। कुष्ठ चिकित्सा में चरक संहिता में अभी तक हमने तिक्तक षटपल घृत, फिर <clears throat> महातिक्तक घृत, महाखदीर घृत यह पढ़ लिया है। इसके बाद में गलित कुष्ठ जो बात है, गलित कुष्ठ में ऐसा अवस्था होती है कि कुछ अंग जो रहते हैं वो गल जाते हैं, सड़ने लगते हैं और कुछ कुछ गिरने लगते हैं, कुछ कुछ भाग गिरने लगता है। तो उसमें हमें क्या करना है। उसके बाद में श्वित्र रोग जो रहता है, Leucoderma विटिलिगो, मतलब सफ़ेद कुष्ठ जब होता है, सफ़ेद कोढ़ में क्या चरक संहिता का बेसिक प्रिंसिपल है वह जानना बहुत जरूरी है। अगर हम लोग बेसिक प्रिंसिपल जानेंगे तो फिर हमें कोई भी योग फॉर्मूला देने में बहुत ईजी हो जाएगा। तो चरक संहिता में क्या बताया है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो चरक संहिता का कुष्ठ चिकित्सा देखिए, 7वां चैप्टर का 157 नंबर का श्लोक देखिए, इसमें क्या बताया है, गलित कुष्ठ में क्या करना है और श्वित्र में आगे क्या बताया है वह हम देखते हैं। तो 157 नंबर का श्लोक में ऐसा बताया है कि प्रप्तप्सु लसिका प्रस्त्रोसेसु गात्रेषु जंतु जगदेषु मूत्रम निम्म विडंगे स्नानम पानम प्रदेहश्च वृषकूट सप्तपर्णः करवीर करंज निम्न खदिराश्च स्नाने पाने लेपे कृमिकुष्ठनुध सगोमूत्राः पानाहार विधाने प्रसेचने धूपने प्रदेहे च कृमिनाशनं विडंगम विशेष्यते कुष्ठः खदिरः एडगजः सविडंगो मूलान्या अर्गवदस्य कुष्ठानाम् उद्दालनं श्वदन्ता गोश्व वराहोष्ट्रदन्ताश्च एडगज सविडंगो द्वे च निशे राजवृक्षमूलं च कुष्ठोदालमग्रम सपिप्ली पाकलम योज्यम। इसका मतलब यह है कि जब गलित कुष्ठ होता है, मतलब जब अंग न गल के गिरने लगता है, ऐसी अवस्था आ रही है कि गलित कुष्ठ है, तो उसमें हमें क्या करना है। बेसिक प्रिंसिपल ये बता रहे हैं कि जिस कुष्ठ रोगी के शरीर से मांस कट कट के गिर रहा है और अंग प्रत्यंगों से लसिका का स्राव हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, गैंग्रीन की अवस्था है और सारे अंग जो है वो सड़ रहे हैं। एक तो ऐसा कल्पना करिए कि एक मैंगो है, पहले कच्चा होता है, फिर पकता है, फिर सड़ने लगता है। उसी तरह जो शरीर है, अगर मधुमेह बहुत ज्यादा बढ़ गया है, ऐसी अवस्था आती है कि शरीर न सड़ रहा है, गैंग्रीन हो रहा है, सारे सेल्स डेड हो रहे हैं, डैमेज हो रहे हैं, तो उसमें हम लोग कुछ ऐसा नहीं कर सकते कि रीजनरेट करते हैं, क्योंकि वो शरीर सड़ गया है, गलने लगा है। ऐसे मैंने पेशेंट बहुत सारे देखे हैं। एक तो यहाँ पे हमारे यहाँ एक्स सरपंच थे, एक एक्स नगर सेवक थे, तो उनको क्या हुआ था, कॉर्पोरेटर जिसको हम बोलते हैं, तो उनको ना डायबिटीज शुगर इतना बढ़ गया था, इतना बढ़ गया था कि पूरा शरीर सड़ गया था उनका, और छोटे छोटे ये जंतु भी लग गए थे, वर्म्स लग गए थे, और फिर उनको पूरा ड्रेसिंग किया जाता था और आईसीयू में एडमिट किया जाता था, और इतना शरीर से गंदा स्मेल आता था। और उनका ऐसा मैंने उंगली वगैरह भी देखा था तो पूरा सड़ गया था, कुछ भी ऐसा नहीं रह रहा था। ऐसा पेशेंट होते हैं जब शुगर बहुत हाई हो जाता है। और दूसरा बात है कि आप भले ये इंसुलिन ले रहे हैं या टैबलेट्स ले रहे हैं, लेकिन उसके लेने के बाद भी शरीर में सड़न बहुत ज़्यादा हो रही होती है। उसमें आयुर्वेद में ऐसा बता रहे हैं कि ऐसी अवस्था आ गई है जब कुष्ठ में कृमि पड़ गए हैं, उसमें क्या करना है कि आयुर्वेद की चिकित्सा में गोमूत्र लेना है, नीम की छाल लेनी है, नीम की पत्ती से निर्मित क्वाथ लेना है और विडंग का क्वाथ लेना है। विडंग जो रहता है वह क्या रहता है तो कृमिघ्न रहता है, और नीम की छाल रहती है, नीम की पत्ती रहती है, वो कुष्ठघ्न रहती है। तो इसलिए उसका क्वाथ का प्रयोग स्नान के लिए, पीने के लिए करना चाहिए। और इन्हीं द्रव्यों का जैसे गोमूत्र ले लिया, नीम की छाल ले ली, नीम की पत्ती ले ली, विडंग का छाल ले लिया, विडंग की पत्ती ले ली, ये सब का ना हम लोगों को पीने के लिए भी देना है और उसका कल्क बना के लेप भी लगाना है सभी जगह, तो उससे फायदा होता है। फिर और क्या करना है तो वासा लेना है, अड़ुलसा जो रहता है वासा, कुटज की छाल लेनी है, सप्तपर्ण की छाल लेनी है। सप्तपर्ण आप लोगों को पता है कि उसमें 7 पत्ते एक साथ आते हैं, तो वो कृमिघ्न भी होता है, कुष्ठघ्न भी होता है। फिर करवीर जो रहता है, कनेर के पत्र लेने हैं, करंज लेना है, नीम की छाल लेनी है, खदीर सार लेना है, इन सभी द्रव्यों का क्वाथ लेना है। इनका स्नान और पान करने से और इनका कल का लेप लगाने से जो कृमि रोग उत्पन्न होते हैं कुष्ठ रोग में, जो गलित कुष्ठ है वह ठीक हो जाते हैं, कृमि मर जाते हैं और कुष्ठ जो है वह काफी हद तक हील हो जाता है। और क्वाथ और कल्क में गोमूत्र मिलाकर ही प्रयोग किया जाए तो बहुत ज्यादा फायदा होता है। तो गैंग्रीन का जो इलाज है, गैस गैंग्रीन, लिक्विड गैंग्रीन, अलग अलग जो सड़न हो रही है उसमें इसका प्रयोग मैंने भी किया है अपने प्रैक्टिस में। मेरे पेशेंट को तो बहुत ज़्यादा फायदा होता है और वो सच में बोलते हैं कि कम से कम सड़न रुक जाती है। और उसके बाद में हम लोग और चिकित्सा करते हैं, जो कुष्ठ की चिकित्सा है, कुष्ठघ्न तेल और महातिक्ता घृत वगैरह, यह सब हम जब देते हैं तो पेशेंट काफ़ी हद तक ठीक हो जाते हैं। आप लोग भी अपना प्रैक्टिस में इसका प्रयोग करिए, बहुत अच्छा फायदा होगा आप लोग को भी। उसके बाद में विडंग और खदीर का प्रयोग बताया है, तो इसमें बता रहे हैं कि विडंग जो विशेष रूप से कृमिनाशक होती है और खदीर जो होता है वो कुष्ठघ्न होता है। आप लोगों को पता है कि खदीर को कुष्ठ में अग्रे बताया है, सर्वश्रेष्ठ बताया है। तो इनका हमें इन द्रव्यों का प्रयोग जो है खाना खाने में, जो हम आहार बना रहे हैं, जैसे दाल बना रहे हैं, फिर सब्जी बना रहे हैं, उसमें खदीर और विडंग जरूर थोड़ा थोड़ा मात्रा में दे देना है कि खाने के साथ ही वह जाए। उसके बाद में उन्हीं का हमें स्नान करना है, फिर उसी का परिसेचन पूरा बॉडी में ऐसे स्प्रिंकलिंग करना है जहां जहां हो गया है, मतलब ड्रेसिंग करने टाइम उसका यूज करना है। फिर धूपन करना है, उनका धुआं कोयला जो जल रहा है उसमें थोड़ा सा वो डाल दीजिए, विडंग चूर्ण, खदीर चूर्ण डाल दीजिए और उसका धुआं जो निकलेगा उससे आप धूपन करिए जहां भी हो रहा है। तो धूपन जो है वो एंटीबायोटिक का काम करता है, बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी का प्रदेह करना है, मतलब पूरा बॉडी में लेप लगा देना है।
ऑइंटमेंट जैसा घी में मिक्स करके और पूरा बॉडी में लगा दीजिए। यह सब इन्होंने मतलब हर तरह से पीने के लिए, खाने में, फिर स्प्रिंकलिंग करने के लिए, परिसेचन करने के लिए, अवगाहन के लिए, लेप के लिए, प्रदेह के लिए, हर तरह से विडंग और खदीर का प्रयोग बताया है। इससे सच में फायदा होता है। जो चरक संहिता में बताया है उस पर विश्वास करके आप लोग जितना शास्त्र पे विश्वास करेंगे उतना अच्छा रिजल्ट आएगा। और लेप बता रहे हैं तो चक्रमर्द का बीज होता है, यह कुष्ठ में बहुत अच्छा श्रेष्ठ माना जाता है। ये बहुत सारे वैद्य लोग भी यूज करते हैं। तो चक्रमर्द का बीज मिलता भी है, चक्रमर्द ले लीजिए, विडंग ले लीजिए, आरगवत का मूल ले लीजिए। इनका प्रयोग स्नान, पान और लेप के लिए प्रयोग करने से बहुत फायदा होता है। फिर और क्या करने को बोला है तो कुत्ता का जो दांत होता है, फिर गाय का, घोड़ा का, सुअर का, ऊंट के दांत को घिस कर और कुष्ठ पर लेप लगाना है। तो उनके जो दांत होते हैं, जो मतलब डॉग होता है, काऊ होती है, फिर उसके बाद में हॉर्स होता है, और फिर पिग होता है, सुअर होता है, ऊंट होता है, कैमल होता है, उसके दांत जो रहते हैं ना उसको पीस के एक लेप की तरह लगाइए, उसका भी फायदा हो सकता है। जो चीज़ प्रैक्टिकल है वह करिए, जो चीज़ नहीं प्रैक्टिकल है उसको छोड़ दीजिए। आज के ज़माने में कुत्ते का दांत अगर हम मार के लेंगे तो इलीगल होगा, तो उसको छोड़ दीजिए। जो चीज़ मिल रहा है उस पर भरोसा करके करिए। और बता रहे हैं तो एड़गज जो रहता है, मतलब चक्रमर्द रहता है, फिर विडंग रहता है, हल्दी रहता है, दारू हल्दी रहता है, अमलतास की जड़ रहती है, पिपली रहता है, कुष्ठ रहता है, ये सारे द्रव्य जो है वो कुष्ठ को नष्ट करने में श्रेष्ठ बताए हैं। तो इनका प्रयोग जो है स्नान के लिए, पान के लिए, मतलब पीने के लिए और लेप के रूप में करने के लिए बताया है। गलित कुष्ठ जो है, हम कम से कम इतना तो कर सकते हैं कि उसका सड़न और गैंग्रीन को कंट्रोल कर सकते हैं। प्रमेह पीड़िकाएं जो हो रही हैं, जो ठीक नहीं हो रही है, असाध्य अवस्था में जा रही है, उनको हम कम से कम दवाई देने से कंट्रोल करके ठीक करने का कोशिश तो कर सकते हैं। हार नहीं माननी चाहिए, हमें कोशिश करते रहना चाहिए। इसके बाद में श्वित्र रोग की चिकित्सा बता रहे हैं। श्लोक नंबर 162 से 172 नंबर का श्लोक देखिए। ऐसा बता रहे हैं कि श्वित्राणाम स विशेषम योक्तव्यम सर्वतो विशुद्धानाम श्वित्रे संसर्मग्र्यम मलपुरस इष्यते सगुणः तं पीत्वा सुस्निग्धो यथाबलं सूर्यपाद संतापं संसेवेद विरिक्तस्रव्यं पिपासु पिबेत् पयाम्। श्वित्र्यंगे स्फोटा जायन्ते कंटकेन तानि भिन्द्यात् स्फोटेषु विस्तृतेषु प्रातः प्रातः पिबेत् पक्षं मलपूम संप्रियंगुं शतपुष्पं चाम्बसां समुत्क्वाथ्य पलाशं वा शारं यथाबलं फाणितो ते पेतं यथा चन्यत्कुष्ठं कुष्ठघ्नं श्वित्रां सर्वमेवं तत्शस्तं खदिरोदकं संयुक्तं खरीरोदक पानम् अग्र्यं वा समनिशलं विनंगं काशीसं रोचनं कनकपुष्पीं श्वित्राणां प्रशमनार्थं सस्वेद सैन्धवं लेपनं दद्यात् कदलीक्षारयुक्तं वा खरास्तिं दग्ध्वा गवां रुधिरयुक्तं हस्ते मध्याश्रितं वा मालत्याः कोरशारकं निरोतुलं सकुष्ठं ससैन्धवं हस्तिपुत्र मूत्रपिष्टं वा मूलकबीजावगुल लेपः पिष्टो गवां मूत्रे काकोमुद्रिका वा सावल्व गुज चित्रका गवाम मूत्रे पिष्टामनशिला वा संयुक्त बहिर्पित्तेन लेपा किलासहंता बीजान्यवल गुज्जानी लाक्षा च गोपित्तमंजरे द्वे पिपल्य काललोहरजः शुद्ध्या लोहित मोक्षैर्विरुक्षणे भक्षणेश सक्तुनाम श्वित्रम कस्यचिदेव प्रणश्यन्ति क्षणपापस्य। इसका मतलब यह है कि जब श्वित्र हो जाता है, Leucoderma हो जाता है, तो चरक संहिता में बेसिक प्रिंसिपल क्या बताया। आजकल बहुत सारे प्रिपरेटरी मेडिसिन आ गई हैं, उनका लेप लगाने से, उनको पीने से बहुत अच्छा फायदा होता है, लेकिन बेसिक प्रिंसिपल जो है चरक संहिता का वह जानना जरूरी है। तो ऐसा बता रहे हैं कि श्वित्र के रोगी को सर्वप्रथम शोधन करा देना है, मतलब वमन विरेचन करा देना है, जिससे जितना भी आम है वह निकल जाएगा, दोष जो है विकृत दोष है, वात पित्त कफ वह सब निकल जाएंगे। शोधन कराने के बाद क्या करना है कि विरेचन देना है, मतलब वमन कराने के बाद फिर विरेचन देना है। तो मलपुरस जो रहता है, या कहीं कोई वैद्य लोग जो होते हैं मलपुरस को ये बोलते हैं कि बाकुची होता है, मलपुरस को बाकुची बोला जाता है, बाकुची का ही टाइप रहता है, उसका प्रयोग लेना है, गुड़ के साथ करने के लिए बोला है। और सर्वप्रथम रोगी को क्या करना है कि अभ्यंतर स्नेह पान कराना है। उसके बाद में स्नेहन होने के बाद जब उसका सम्यक स्नेहन हो गया तो बल के अनुसार गुड़ मिश्रित जो कठगुलर काकोंदम्बरे का या कोई लोग बाकुची का प्रयोग करते हैं, उसका प्रयोग, उसका सेवन करना है। फिर उसके बाद वो सेवन करने के बाद, मतलब पिलाने के बाद 3 घंटा धूप का सेवन करना है। इसके बाद क्या होता है कि विरेचन होता है। विरेचन होने के बाद रोगी को प्यास लगती है और पीने के लिए फिर उनको पेया देना है। पेया का प्रयोग 3 दिन तक करना है। और इसके पीने से श्वित्र जो है, जहां जहां वो श्वित्र हुआ है वहां पे स्फोट उत्पन्न होता है, मतलब एक ऐसा घाव जैसा उत्पन्न हो जाता है। और उसको फिर क्या करना है कि कांटे द्वारा वेद उसको कांटे से निकाल देना है, तो वहां से स्त्राव निकल जाता है, जो भी ऐसे फोड़े फोड़े हो जाते हैं, फफोले फफोले। और जब स्त्राव निकल जाता है तो उसके बाद क्या करना है कि एक टाइम प्रतिदिन एक बार कटकूलर की छाल, मतलब बाकुची की छाल, कटकूलर जो है काकोनम्बरे का, बाकुची, कटकूलर, यह कुछ कुछ वैद्य अपने हिसाब से यूज करते हैं। तो बाकुची का हम लोग अपने जो हमारे परंपरा आ रही है, हमारे गुरुजी की परंपरा, उसमें हम लोग बाकुची का प्रयोग करते हैं। तो बाकुची का 15 दिन तक प्रयोग करना है। विजय सार नाम की वनस्पति होती है, असाना, तो उसका लकड़ी लेना है, प्रियंगु लेना है, सौंफ लेना है, इन सबको प्रत्येक समभाग में लेकर क्वाथ बनाकर पीना है। इससे क्या होता है कि पेशेंट को बहुत फायदा होता है। और फाणित लेना है, जिसको हम जब गुड़ बना रहे होते हैं तो ऊपर का जो झाग आता है उसको हम निकाल देते हैं, तो उसको उत्तर भारत में मैली बोलते हैं, यहाँ पर काकवी बोलते हैं महाराष्ट्र में, और संस्कृत में फाणित बोलते हैं, पंजाब साइड में राब बोलते हैं। तो यह जो राब होता है ना, यह योगवाही रहता है, बहुत ज़्यादा अभिसंधि रहता है। तो ये सारा मेडिसिन को ले जाता है वहाँ पर जहाँ जहाँ पर श्वित्र हुआ है, क्योंकि शाखा में हमें मेडिसिन को लेके जाना है। तो फाणित को निकाल कर और उसके साथ में पीने के लिए बोला है। क्या क्या बोला है, तो कटगुलर मतलब बाकुची की छाल लेना है, विजय सार का लकड़ी का पाउडर, फिर उसमें प्रियंगु, सौंफ, इनका क्वाथ बना के फाणित मिला के और पीने के लिए देना है।
तो इससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा फायदा होता है। फिर खदीर जो रहता है, खदीर को आप पानी में भिगो के रखिए या फिर काढ़ा बना दीजिए, तो इसको खदीरोदक बोलते हैं, उसके साथ में प्रयोग करना है। या फिर खदीरोदक का पान जो है, खदीर जो होता है कुष्ठग्न में सर्वश्रेष्ठ होता है, तो यह खदीरोदक का पान जो है वह कुष्ठ में बहुत सर्वश्रेष्ठ बताया है, उसका पान करना चाहिए। और लेप के लिए इन्होंने बहुत अच्छा बताया, जो चरक संहिता का लेप है श्वित्र को ठीक करने के लिए, उसमें मनशिला है, विडंग है, काशिस है, गोरोचन है, स्वर्णश्री है और सेंधा नमक है, इन सबको मिश्रित करके लेप लगा देना है। तो इससे क्या होगा, और श्वित्र रोग होता क्यों है, एक तो कृमि की उत्पत्ति होती है, कृमि जो रहते हैं वो भ्राजक पित्त को नष्ट कर देते हैं, वहाँ का जो मेलानिन होता है उसको खत्म कर देते हैं, तो इसीलिए कुष्ठ हो जाता है। वहाँ पे छोटे छोटे बहुत सारे वर्म्स रहते हैं, उससे होता है। और ऐसे देखा जाए तो वहाँ पे मतलब भ्राजक पित्त का दुष्टि होने की वजह से ऐसा होता है। तो वहाँ पे कलर लाने के लिए कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं। तो ये जो लेप है, मनशिला, विडंग, काशीस, गोरोचन, स्वर्णशीरी और सेंधा नमक, यह सब क्या करता है कि वहाँ का इन्फेक्शन ठीक करके नॉर्मल कलर ला देता है, इसका प्रयोग बोला है। और हमारे वैद्य डॉक्टर लोग बोलते हैं कि श्वित्रारी रस बहुत अच्छा उपयोगी रहता है, या वर्णगण का काढ़ा अगर पिलाया जाए, 3-4 महीने कंटिन्यू पिलाया जाए तो उससे भी कलर अच्छा आ जाता है। वर्णगण बनाया ही इसलिए है कि कलर अच्छा कर दे, भ्राजक पित्त का कार्य अच्छा कर दे और जो भी मेलानिन की कमी हो गई है उसको वो भर दे, इसलिए आप लोग वो दे सकते हैं। इसके बाद में चरक संहिता में और लेप बताए हैं, 7 तरह के लेप बताए हैं, वो क्या क्या है। पहला है कि कदली का क्षार लेना है, केले की तरह जो कदली रहता है, छोटा जो प्लांट रहता है कदली जिसमें फूल आते हैं, उसका जो पंचांग ले लीजिए, उसको जला दीजिए और उसका क्षार बना दीजिए। फिर गधे का जो हड्डी का भस्म होता है, गधे को जो जला के जो हड्डी रहती है उसका भस्म ले लेना है। गाय का रक्त लेना है, अगर जहाँ गाय को मारा जाता है, बैल को मारा जाता है, उसका रक्त लेना है, इनको मिक्स करके और श्वित्र में लगाना है, या फिर जो जो अवेलेबल है उसका प्रयोग करिए। या मालती क्षार को, मालती वृक्ष का जो क्षार होता है उसको हाथी के मद में मिश्रित करके लगाना है। या फिर नीलोत्पल रहता है, मतलब कमल का फूल रहता है, कुष्ठ लेना है, सेंधा नमक लेना है और हाथी के मूत्र में मिक्स करके लेप बनाना है और उसका प्रयोग वहां पे करना है। या फिर मूली जो रहती है, रेडिश, मूली के बीज लेना है, बाकुची के बीज लेना है, गोमूत्र के साथ पीसकर लेप लगाना है। या फिर कठगुलर लेना है, बाकुची का बीज लेना है, चित्रक मूल लेना है और इसका गोमूत्र में पीसकर लेप लगाना है। या फिर मनशिला को जो मोर का पित्त होता है, मोर मारने के बाद जो पित्त निकलता है उसके साथ में मिक्स करके लेप लगाना है और श्वित्र में प्रयोग करना है। या फिर बाकुची का बीज लेना है, लाक्षा लेना है, गोरोचन लेना है, रसांजन, सौवीरांजन, पिप्पली, लौह भस्म, ये सब का लेप जो है वह किलासनाशक होता है, उसका प्रयोग वहां पे करना है।
इन सब से लेप करके करने से बहुत ज़्यादा फायदा होता है। और हमारे जो गुरुजी लोग हैं वो बोलते हैं कि आप बाकुची का ही काढ़ा बना के डेली पियेंगे तो कलर बहुत अच्छा आता है। लेकिन बाकुची का एक साइड इफेक्ट क्या होता है कि कंटिन्यू ले रहे हैं और हमारा कलर अच्छा हो गया है और उसके बाद भी बाकुची का काढ़ा कंटिन्यू लिया जा रहा है तो ना बड़े बड़े ऐसे तिल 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 आ जाते हैं, हाइपर पिगमेंटेशन जो बोलते हैं वह हो सकता है। तो इसलिए ना डॉक्टर के सुपरविजन में ही हमें Leucoderma में लेना चाहिए। उसके बाद में और बता रहे हैं कि वमन आदि जो हम कर रहे हैं, वमन विरेचन बस्ती नस्य रक्त मोक्षण, उससे शरीर जब शुद्ध हो जाता है तो उसके बाद में रक्त मोक्षण कराना चाहिए। और रुक्ष सत्तू लेना है, सत्तू मतलब जौ जो रहता है उसको भून के फिर उसका आटा बनाना है जौ का, उसको सत्तू का सेवन करना है। तो इससे क्या होता है कि जिनका पापों का क्षय हो जाता है, क्योंकि श्वित्र रोग जो है ऐसा माना जाता है कि पाप अगर ज्यादा किया तो श्वित्र रोग हो जाता है। तो इसको पहले के जमाने में ऐसा माना जाता था कि वो पापी इंसान है इसीलिए गुरु का अपमान किया है, ब्राह्मणों का अपमान किया है, इसलिए श्वित्र रोग है, या बहुत ज्यादा उसने गलत काम किए हैं इसलिए श्वित्र रोग हो जाता था। तो जिनका पापों का क्षय हो जाता है उनका यह रोग ठीक हो जाता है, और जिनका पाप बाकी रहता है उनको यह कंटिन्यू रहता है, यह मानने पर रहता है। आयुर्वेद में हम लोग आज के ज़माने में यह इतना अगर कंसिडर करेंगे कि पापी इंसान है उसी को Leucoderma हुआ है, तो हम लोग ऐसे नहीं कर सकते हैं। हमें मतलब जो शास्त्र है उसमें कुछ ना कुछ तो साइंस है, उसके हिसाब से हमें आगे बढ़ना चाहिए। और बता रहे हैं कि पूर्व जन्मकृत जो पाप रहता है उसका प्रायश्चित अगर हो गया है तो श्वित्र जो होता है वो ठीक हो जाता है। अगर वो पाप नहीं नष्ट हुआ तो फिर वो श्वित्र नहीं ठीक होता है, ऐसा शास्त्र में बता रहे हैं। फिर 176 नंबर का श्लोक है कि दारुणम चारुणम श्वित्रम किलासम नामभिस्त्रिभिः वेगम त्रिविधम तच्च त्रिदोषम प्रायशश्च तत् दोषे रक्ताश्रिते रक्तम ताम्रम मांस समाश्रिते श्वेतम मेदश्रिते श्वित्रम गुरु तच्चोत्तरोत्तरम यत् परस्परतो भिन्नम बहु यद्रक्तलोमवत् यच्च वर्षगणोत्पन्नम तच्छ्वित्रम नैव सिद्ध्यति अरक्तलोमं तनु यत् पाण्डुनाति चिरोत्थितं मध्यावकाशे चोशून्नं श्वित्रम तत्साध्यम मुच्यते। इसका मतलब यह है कि आगे की अवस्था जो रहती है, श्वित्र जैसा ही किलास नाम का एक बीमारी रहता है। तो किलास जो रहता है वह तीन टाइप का बताया है। तो उसको दारुण बोलते हैं चरक संहिता के हिसाब से, दारुण बोलते हैं, चारुण बोलते हैं या किलास बोलते हैं। ये तीन नामों से जाना जाता है। और इसमें तीनों दोष प्रकोपित होते हैं और जो दोष होते हैं रक्त धातु के आश्रित हो जाते हैं। और किलास का वर्ण जो रहता है वह श्वित्र जैसा ही रहता है, लेकिन उसमें रेड कलर होता है। अगर रक्त के वजह से रहेगा तो वह रेड कलर का होगा, रक्त धातु के आश्रित रहेगा तो। मांस धातु के आश्रित रहेगा तो कॉपर के कलर का, ताम्र वर्ण का होगा। मेद धातु के आश्रित होगा तो श्वेत रंग का होगा। मतलब कलर के हिसाब से कौन सा धातु का इन्वॉल्वमेंट है वह देखना है। हमारे गुरुजी लोग भी बताते हैं कि जब श्वित्र हो जाता है, पूरा व्हाइट हो जाता है, तो उसमें मेद धातु की दृष्टि होती है। इसीलिए चिकित्सा के टाइम पे हमारे गुरुजी ने स्पेशल बताया कि आप लोग ना मेदोपाचक है उसका प्रयोग करिए। अगर वह रक्त धातु जैसा रेड रेड कुछ अलग कलर आ रहा है तो आप रक्त पाचक दीजिए। अगर मांस धातु में आ रहा है जो कॉपर के कलर की तरह हो रहा है ताम्रवर्ण का, तो वहां पर मांस पाचक दीजिए। और इसका एप्लीकेशन हम लोग जब करते हैं तो सच में फायदा होता है। तो इसलिए श्वित्र रोग में मेदोपाचक आप लोग दीजिए, जरूर दीजिए। अगर पूरा व्हाइट Leucoderma हो रहा है, विटिलिगो है, तो मेदोपाचक देने से सच में फायदा होता है। इसका अप्लाइड मैं बताया आप लोग को, आप लोग भी करिए। तो यह बता रहे हैं कि उत्तरोत्तर गुरु होते हैं, क्योंकि जो रक्त धातु वाला है उससे ज्यादा मांस धातु वाला ज्यादा है, ये रहता है, मतलब ज्यादा धातुओं में फैलाव हो गया होता है। और सफेद कुष्ठ जब हो जाता है तो मेद धातु तक वो गुरु होता है, मतलब वो व्याधि जो रहती है ज्यादा डीपली एनरूटेड रहती है। और इनकी चिकित्सा क्रमशः कठिन होती जाती है, क्योंकि रक्त धातु वाला है, रस के पास में धातु है, तो उसका करना ईजी रहता है। उसके आगे मांस धातु का भी और ईजी, मतलब उससे थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, लेकिन जो मेद धातु वाला है उसको ठीक करना थोड़ा मुश्किल होता है। उसके बाद में ऐसा बता रहे हैं कि जो श्वित्र में चकते चकते जो आता है, पैचेस, वाइट वाइट पैचेस पड़ जाते हैं, वो एक दूसरे से संयुक्त हो गए हों और बहुत ज़्यादा श्वित्र के चकते जो है अत्यधिक हो जाते हैं और उसमें जो रोम रहते हैं वो रक्त वर्ण के हो जाते हैं, तो और एक साल से पुराना हो गया है, क्रॉनिक हो गया है, तो उसको चिकित्सा करना बहुत मुश्किल होता है। तो इन्होंने असाध्य बोला है, तो आप असाध्य की चिकित्सा नहीं करेंगे ऐसा नहीं है, आपको करना है, लेकिन पेशेंट को बता देना है कि यह बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और ये कभी कभी क्या होता है, पूरा शरीर में वाइट वाइट पैचेस हो जाते हैं, Leucoderma हो जाता है, विटिलिगो हो जाता है, और हम चाहेंगे कि उसको 3 महीने में ठीक करें, तो वो इतना 3 महीने में जादू नहीं होगा, उसको टाइम देना पड़ेगा। मैंने कुछ कुछ ऐसे पेशेंट देखे हैं कि वैद्य लोग 7-7 साल, 20-20 साल तक विटिलिगो का चिकित्सा कर रहे हैं, बहुत साल देने के बाद उसका कलर चेंज हुआ है। और क्या होता है कि शादी ब्याह में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आता है, जिन लड़कियों को अगर विटिलिगो हो गया तो उनको शादी में सच में बहुत ज़्यादा, भारतीय समाज में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। तो इसीलिए ना हमें डॉक्टर लोग को जानना चाहिए कि कितना हम लोग, हमारा मतलब लेवल कितना है, कितना लिमिट है कि हम लोग किस लेवल तक ठीक कर सकते हैं। तो अगर पूरा शरीर में फैल गया है, चकते बहुत ज़्यादा संयुक्त हो गए हैं और रोमकूप भी रेड हो गए हैं, तो उसको असाध्य समझ के फिर चिकित्सा करना चाहिए। इसके बाद में किलास के हेतु बता रहे हैं, 177 नंबर का श्लोक देखिए कि वचांस तथ्यानि कृतघ्न भावो निंदासुराणाम गुरुदर्शनम च पाप क्रिया पूर्व कृतम च कर्म हेतु किलासस्य विरोधी चान्नम। इसका मतलब यह है कि जो इंसान बहुत ज़्यादा झूठ बोल रहा है, झूठ बोल बोल के अब क्या है, जितना झूठ बोलेगा उतना निगेटिव हार्मोन जो है कैटाकोलामाइंस और ऐसे निगेटिव हार्मोन सिक्रेट होंगे, वो ब्लड में जाएंगे तो विष दृष्टि ज़्यादा बढ़ेगी, तो उसकी वजह से भ्राजक पित्त खराब हो जाएगा। तो झूठ बोलना एक कारण है। फिर उसके बाद में देवताओं की निंदा करना, जिस तरह से हमारे हिंदू धर्म में हम लोग शिव जी को मानते हैं, देवी को मानते हैं, और हम लोग मान रहे हैं और उनके बाद में निंदा भी कर रहे हैं भगवान की, तो हमको वो ये जो है किलास, कुष्ठ, श्वित्र ये सब हो जाएगा। अगर इस्लाम को मानने वाले हैं और मतलब उन पे फेथ है, उनको ये चीज़ बचपन से सिखाया गया है, तो अल्लाह का कभी बुराई नहीं करना है, गलत सोचना ही नहीं है। अगर क्रिश्चियन लोग हैं वो जीसस के बारे में गलत सोचते हैं या बोलते हैं तो उनको वह रोग हो जाएगा। जो भी धर्म के जो मतलब देवता हैं उनका अपमान नहीं करना है। उसके बाद में विरोधी अन्नपान का सेवन करना, तो यह तो हमें कॉमनली दिखता है कि जो लोग दूध और मछली खाते हैं, दूध और मूली खाते हैं, दूध और नमक खाते हैं, दूध और नॉनवेज खाते हैं, दूध और अल्कोहल ले रहे हैं, दूध का जो विरुद्ध अन्न रहता है और उसके साथ में अगर सेवन कर रहे हैं तो उनको श्वित्र होता है, यह तो कॉमनली पाया ही जाता है। उसके बाद में कृत उपकार को न मानना, किसी ने हम पे एहसान किया और हम वह उपकार को नहीं मान रहे हैं और उसको ही गालियाँ दे रहे हैं, किसी ने हमारी जान बचाई और हम उसको उल्टा उसी को गालियाँ दे रहे हैं कि क्यों जान बचाई हमारी, तो इसके वजह से क्या होता है कि निगेटिव एनर्जी हमारे बॉडी पे आता है और यह कुष्ठ और श्वित्र किलास ये सब हो जाता है। दूसरा, जो गुरु लोग होते हैं उनका अपमान नहीं करना चाहिए। जो गुरु ने मुझे बताया है, मतलब मैं एक सादा डॉक्टर मतलब एक स्टूडेंट था, लेकिन उन्होंने मुझे इतना अच्छा वैद्य बनाया और मुझे इतना ज्ञान दिया कि मैं आज आप लोगों को वो सारा ज्ञान ट्रांसफर कर पा रहा हूँ। तो वह गुरु तो मेरे लिए गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर गुरु साक्षात पर ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। मतलब हमें गुरु का रिस्पेक्ट करना है, गुरु के बारे में कभी निंदा नहीं करना है, गुरु के बारे में बुरा नहीं सोचना है, गुरु का कभी अनिष्ट हो जाए, गलत हो जाए, ऐसा कभी नहीं सोचना है। और भारतीय संस्कृति में गुरु को बहुत रिस्पेक्ट दिया जाता है, तो हमें ना गुरु का अपमान नहीं करना है कभी भी, या बड़े लोगों का, जो हमारे माता पिता हैं, जो हमारे ऋषि लोग हैं, दादा दादी है, नाना नानी है, उनके साथ कभी झगड़ा नहीं करना है। यह एक संस्कार है, मतलब भारतीय संस्कृति में बताया है कि बड़े लोगों को कभी अपमानित नहीं करना है। तो खून किया, मर्डर किया, चोरी किया, किसी की बद्दुआएं ली बहुत ज़्यादा, या इस जन्म में भी किसी ने बद्दुआएं ली, अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए किसी को बहुत ज़्यादा तकलीफ दिया, उसको कष्ट दिया, पीड़ा दिया, तो वो जो बद्दुआ रहती है उसकी वजह से कुष्ठ रोग हो जाता है। और यह सच में देखा जाता है, मैंने ऐसा देखा है कि जो लोग जितना बद्दुआ लेते हैं दूसरे लोगों का, सता सता के पैसा कमा रहे हैं या लूट रहे हैं, उसकी वजह से वो फलता नहीं है कभी भी। तो इसीलिए हमें यह जो बुरे कर्म है उससे बचना चाहिए। यह केवल लिखने के लिए नहीं बताया, यह प्रैक्टिकली हमें देखने के लिए मिलता है। उसके बाद में 178 नंबर का श्लोक देखिए।
इसमें बता रहे हैं कि समरी उपसंहार क्या है, कि क्या क्या चीज इसमें इस अध्याय में बताया। तो तत्र श्लोकाः हेतुर्द्रव्यम लिंगम विविधम ये येषु चाधिका दोषाः कुष्ठेषु दोषलिंगम समासेतो दोष निर्देशः साध्यम असाध्यम कृच्छम कुष्ठम कुष्ठ पहाश्च ये योगाः सिद्धा किलास हेतुर्लिंगम गुरुलाघवम तथा शांतिः इति संग्रह प्रणीतो महर्षिणं कुष्ठ नाशने अध्याये स्मृति बुद्धि विवर्धनार्थम शिष्य हुताश वेशाय इति अग्निवेश कृते तंत्रे चरक प्रति संस्कृते चिकित्सा स्थाने कुष्ठ चिकित्सा नाम सप्तम अध्याय। मतलब इसमें यह अध्याय में कुष्ठ का हेतु बताया है, इसमें कौन कौन से दुष्य होते हैं, कौन मतलब त्वचा रक्त मांस लसिका, इसके बारे में विस्तार से बताया है। फिर इसके लक्षण क्या होते हैं, फिर उसके बाद में कुष्ठों के विविध लक्षण क्या होते हैं, महाकुष्ठ क्या होता है, शुद्र कुष्ठ क्या होता है, उसके टाइप्स क्या होते हैं, उसमें क्या क्या दुष्टि होती है, उसके बाद में साध्य क्या होते हैं कुष्ठ, असाध्य कुष्ठ क्या होते हैं, कृच्छ साध्य कुष्ठ किस तरह से होते हैं, फिर कुष्ठग्न योग कौन से होते हैं, सिद्ध योग कौन से होते हैं, फिर किलास के हेतु लक्षण, फिर गुरुता और लघुता की चिकित्सा किस तरह से करना चाहिए। फिर यह सब चीज पुनर्वसु आत्रेय जी ने अग्निवेश जी को बताया, अग्निवेश आदि चीज को बताया। लेकिन बताया तो उन्होंने 6 शिष्यों को, शारपणे, हारित, जतुकर्ण, पाराशर, भेल, ये सबको बताया। लेकिन जो अग्निवेश जी थे वो बहुत कुशाग्र बुद्धि थे, उन्होंने यह जो एकदम अच्छे से जैसे गुरुजी ने बताया एकदम वैसे ही लिख दिया, तो आज हम लोग वो पढ़ रहे हैं। तो पुनर्वसु आत्रेय ने अग्निवेश को बताया और अग्निवेश जी से हम लोग पढ़ रहे हैं वही संहिता। तो उनका स्मृति और बुद्धि के वर्धनार्थ कुष्ठनाशक इस अध्याय का जो भी उपाय है वह बताया गया है। इस तरह से अग्निवेश जी ने जो लिखा था और चरक जी ने प्रतिसंस्कृत किया था। प्रतिसंस्कृत मतलब उसको इजी वे में संस्कृत में ट्रांसलेट करके लिखा है ताकि हम लोग को समझ आए, क्योंकि ये जब लिखा गया तो बहुत हार्ड संस्कृत में था। आप लोग वेदों का भाषा देखेंगे तो उसमें जो ऋचाएं हैं उनका संस्कृत जो है वो बहुत हार्ड है। फिर पौराणिक अगर संस्कृत देखेंगे तो ईजी है, और ये चरक संहिता का है वह उससे थोड़ा ईजी है। उसके बाद में वाग्भट का संस्कृत देखेंगे तो और ईजी है। तो यह एक लिखने का और समय के अनुसार चेंज करने का एक मेथड होता है कि संस्कृत जो इजी इजी वे में सभी लोगों को समझ आए। तो चरक जी ने अग्निवेश संहिता को ईजी वे में लिखा है, तो इसलिए हम लोग को समझ आता है। इस तरह से यह अध्याय खत्म हो रहा है। मैं आप लोगों को गुरु का ये महत्व बताने के लिए एक चीज़ बताता हूँ कि हमारे जो गुरु जी हैं वैद्य समीर जमदग्नि सर, वह ना जब मैं उनके पास जाता था सीखने के लिए तो उनका जो क्लिनिक था वो रेंट पे था, और उन्होंने जो पहली कार ली थी, आप लोग विश्वास नहीं करेंगे, उनके जो आध्यात्मिक गुरु जी हैं, मतलब थे, अभी तो वो उनका मरण हो गया, मतलब वो डेथ हो गया, तो उन्होंने अपना सबसे महंगा कार खुद ना लेके खुद बाइक पे चलते थे, लेकिन अपना जो कार पैसा जमा करके हुआ वो अपने गुरुजी को गिफ्ट दिया। ऐसा शिष्य मैंने आज तक नहीं देखा है। गुरुजी को दिया, फिर उसके बाद में पैसा आया, तब उन्होंने अपनी कार ली। तो ऐसा इतने भक्त होते हैं, गुरु के भक्त होते हैं, इसलिए मुझे इतना अपने अपने जो गुरुजी है ना, उनके लिए हमेशा रिस्पेक्ट आता है कि उन्होंने अपने गुरु के लिए इतना रिस्पेक्ट दिया, मतलब गुरुजी के लिए इतना, मतलब कार लेना एक डॉक्टर का सपना होता है कि हमारे पास कार है, तो अपना न लेके पहले गुरुजी को दिया और उसके बाद में अपना कार लिया। इतना निष्ठा और इतना श्रद्धा हमारे गुरुजी का है अपने गुरु के लिए, तो हमें भी उनके लिए बहुत रिस्पेक्ट आता है। अभी मैं ये जो है क्वेश्चन आंसर ले लेता हूँ। डॉक्टर विकास जी प्रणाम सर, आपको भी प्रणाम। डॉक्टर श्वेता जी आपको प्रणाम, good morning madam. Doctor Aman Singh ji प्रणाम आपको। Doctor Shashi Kumar ji good morning sir, आपको रिपब्लिक डे का बहुत बहुत बधाई हो, गणतंत्र दिवस का। डॉक्टर सोनल जी प्रणाम आपको। डॉक्टर नीलम शुक्ला जी नमस्ते। डॉक्टर रजनीश शर्मा जी आपको नमस्ते सर। डॉक्टर नवीन जोशी सर आपको प्रणाम सर। डॉक्टर अमित पांडे जी प्रणाम आपको भी। डॉक्टर अखिलेश गुप्ता जी सादर प्रणाम आपको भी। डॉक्टर शिल्पा यरमे जी आपको प्रणाम, thank you, आपने मुझे बेस्ट विशेष दिए। डॉक्टर मांडवी जी प्रणाम आपको। डॉक्टर क्या है वैद्य कोमल पंडित जी प्रणाम आपको। उसके बाद में डॉक्टर सोनम जी प्रणाम आपको भी। डॉक्टर श्वेता जी पूछ रहे हैं कि गोमूत्र इंटरनली देने के लिए मात्रा कैसे डिसाइड करें। गोमूत्र जो रहता है ना 25 ml भी दे सकते हैं, 50 ml भी, उनका अग्नि के हिसाब से देखना है। ज्यादा गोमूत्र पीने से क्या होता है, विरेचन होता है। दुग्धम च मूत्रम च विरेचनानि, दुग्ध ज्यादा दूध पीने से विरेचन होता है, ज्यादा गोमूत्र पीने से भी विरेचन होता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि 4 चम्मच से शुरू कर सकते हैं, 25 ml 50 ml तक अगर लेंगे। पेशेंट को बहुत ज़्यादा लूज मोशन नहीं होना चाहिए, उस हिसाब से डोज को पुरुषम पुरुषम वीक्षम, हर पेशेंट को देख के फिर डिसाइड करना चाहिए। मैं इसके बारे में एक लेक्चर लेने वाला हूँ, मैं आपको अच्छे से विस्तार से बताऊंगा। डॉक्टर विनय जी प्रणाम आपको। फिर उसके बाद में डॉक्टर बलविंदर जी प्रणाम आपको। खदीरोधक में पानी और खदीर का प्रमाण, खदीरोधक में पानी जो रहता है, मतलब ऐसा बोला है कि या तो आप उसको फांट की तरह बना दीजिए, तो 4 गुना पानी लेने के लिए हमारे गुरुजी लोग बताते हैं, कहीं कहीं पर 16 गुना पानी लेके बोलते हैं। और उसको या तो काढ़ा बना दीजिए, मतलब काढ़ा मेथड से बना दीजिए, या पानी में डुबा के रखिए, इस तरह से वो बना दिया जाता है। खदीर किस क्वालिटी का मिल रहा है उस पर डिपेंड करता है। खदीर के भी अलग अलग टाइप होते हैं, आप लोग को पता है, तो आप लोग देखिए। और श्वित्र के रोगी को कितना सूट हो रहा है, कितना पी सकता है, उस पर डिपेंड करता है। बालकृष्णा जी पूछ रहे हैं कि हाँ ये कुष्ठ में ही आता है, इसका उपचार होता है, आप व्हाट्सएप ग्रुप में आइए, मैं आपको सब चीज़ बता देता हूँ उसका। जगपाल सिंह जी प्रणाम आपको। भारती देशपांडे मैम आपको प्रणाम, गुड मॉर्निंग।
जय हिंद। आज गणतंत्र दिवस है, आज बहुत खुशी का दिन है, आप लोगों का दिन आज अच्छा जाएगा। डॉक्टर शैलेश जी आपको नमस्कार, डॉक्टर संतोष जी प्रणाम आपको, डॉक्टर पुष्पा यादव जी नमस्ते आपको भी, गुरुदेव जी प्रणाम आपको, श्वेता जी thank you आपको भी thank you. Doctor Shweta ji पूछ रही हैं कि can Karanj tel cause inflammation irritation of skin, if what to do give for relief. Karanj तेल होता है ना, वह इन्फ्लेमेशन और इरिटेशन करता है, 100% सही है। वह किस मेथड से बनाया गया है उस पर डिपेंड करता है। अगर वह ज़्यादा अगर तकलीफ दे रहा है तो इन्फ्लेमेशन और इरिटेशन हो रहा है, ऐसे तो ज़्यादातर नहीं होता, हम लोग बस्ती में भी उसका प्रयोग करते हैं, लेकिन करंज तेल में अगर उसको बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट कर दिया गया है तो अगर इरिटेशन और इन्फ्लेमेशन कर रहे हैं तो उसमें शतधौत घृत का अगर एप्लीकेशन किया जाए तो बहुत ज़्यादा फायदा होता है। शतधौत घृत या कैलाश जीवन होता है, उसका प्रयोग होता है। जगपाल सिंह जी पूछ रहे हैं कि टेलीगो 8 ईयर से मेरा ना श्वित्र पे एक लेक्चर आया था, यूट्यूब में है, आप देख लीजिएगा। बाकुची घनवटी डोज एंड प्रमाण, तो उसमें 250 mg का एक एक गोली सुबह शाम दे सकते हैं। अनुपान में वर्णगन दे दीजिए या बाकुची का क्वाथ दे दीजिए, उससे फायदा हो जाएगा। डॉक्टर हेमंत शाह जी इसके बारे में डिटेल में मेरा विटिलिगो का लेक्चर देख लीजिए। डॉक्टर हरजीत सिंह जी आपको गुड मॉर्निंग। मैं अपना नंबर और ये दे देता हूँ, आप लोग को और कोई डिफिकल्टी आ रही है तो आप लोग मेरे से कृपया पूछिए और मैं आप लोगों को सहायता करूँगा। और आप लोग ना मेरे से डरिएगा मत कि मैं आपको बताऊंगा कि नहीं, मैं आप लोगों के लिए ही आया हूँ, मैं आप लोगों को हर चीज़ बताने के लिए आया हूँ। आप लोगों की जो भी प्रैक्टिस में डिफिकल्टी आ रही है, कुछ चीज़ समझ नहीं आ रहा है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। जी मैंने ये नंबर दे दिया आपको, आप लोग मुझसे व्हाट्सएप करके कनेक्ट हो जाइए। अब हम लोग दोपहर में श्वास कुठार रस पढ़ेंगे और उसका हम लोग एनालिसिस करेंगे, अप्लाइड एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। तो हम लोग दोपहर में मिलते हैं और रात को 9 बजे हम लोग का इंटरेक्टिव सेशन होगा। आप लोग को स्वतंत्रता गणतंत्र दिवस बहुत बहुत बधाई हो, रिपब्लिक डे के बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारतवर्ष के हम लोग नागरिक हैं तो हम लोगों को यह दिन बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करना चाहिए और हम लोग को आयुर्वेद बहुत आगे बढ़ाना है, यह हम लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और हम लोग को पेशेंट लोग को भी ठीक करना है, सारे पेशेंट लोग को स्वस्थ रखना है आयुर्वेद के माध्यम से। तो यही शुभकामना के साथ मैं लेक्चर बंद करता हूँ। प्रणाम।